मीठे मीठे jamun आ चुके हैं तो मैंने सोचा क्यों ना हम jamun se ice-cream banaye. Hello Mere Foodies, Cookified With Rani में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी खट्टी मीठी और थोड़ी सी चटपटी jamun की ice-cream. तो मैंने यहाँ पर jamun लिए हैं और मैंने इन्हें धो लिया है। Jamun के हम बाहर के सारे पार्ट निकाल देंगे और जो अंदर का बीज है उसे हटा देंगे। सारे jamun को हमें इसी तरह से काट लेना है। मीठी ice-cream तो बहुत खाई होगी और मैंने भी ना बहुत मीठी ice-cream बना ली है, तो मैंने सोचा क्यों ना इस ice-cream को थोड़ा सा अलग बनाते हैं और ये ice-cream ना आपको भी बहुत पसंद आने वाली है। तो मैंने यहाँ पर सारे jamun काट लिए हैं और इसे मैंने डाल दिया है मिक्सर जार में, क्योंकि हमें इसे पीसना है। इससे पहले मैं डालूंगी इसके अंदर कुछ मसाले। तो सबसे पहले मैं इसके अंदर डालूंगी थोड़ा सा नमक, लाल मिर्च का पाउडर, दो चम्मच मैं इसके अंदर डाल दूंगी चीनी। चीनी को आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब डालेंगे इसके अंदर नींबू का रस। तो मैंने यहाँ पर आधा नींबू लिया है। नींबू के रस को हमने सारा निचोड़ दिया है। अब डाल देंगे इसके अंदर पानी और फिर जार का ढक्कन बंद करके हम इसे पीसिंग पीसिंग पीसिंग। आपने एक चीज़ नोटिस की होगी, जब भी हम jamun खाते हैं ना तो हमारे गाल अंदर से सूखने लग जाते हैं, है ना। तो मैंने यहाँ पर jamun को पीस लिया है। अब मैं इसे एक बार ना टेस्ट करके देख लेती हूँ, मतलब चख कर देख लेती हूँ कि इसमें नमक, मिर्च या चीनी बराबर है या नहीं। आप jamun से शेक बना सकते हो, जैम बना सकते हो या फिर ऐसी चटपटी सी ice-cream बना सकते हो। और अगर आपको इसके अंदर नमक मिर्च नहीं डालना है तो आप बिना इसके भी बना सकते हो, सिर्फ चीनी डाल के। हम्म, नमक मिर्च तो एकदम परफेक्ट है। बस मैं इसके अंदर एक चम्मच चीनी और ऐड कर दूंगी। फिर से हम इसका ढक्कन बंद करके इसे पीस लेंगे। इसके अंदर कम चीज़ें तो चलेंगी लेकिन ज़्यादा नहीं, क्योंकि अगर ज़्यादा हो गई ना तो आप उसको कैसे निकालोगे, इसलिए आप इसको कम रख सकते हो। और अगर आपको लगता है कि इसमें किसी चीज़ की कमी है या कम है तो आप उसको बाद में दोबारा से ऐड कर लीजिए। इसीलिए मैंने ना चीनी थोड़ी सी कम ही डाली थी, क्योंकि अगर मैं चीनी भी बराबर मात्रा में डाल देती ना तो वो चटपटा और जो लाल मिर्च और नमक हमने डाला था ना वो उसका टेस्ट नहीं आ पाता, फिर वो ना चीनी की वजह से ना मीठा मीठा हो जाता, इसीलिए मैंने चीनी को कम रखा था। और फिर जब मैंने बाद में उसको टेस्ट किया तो मैंने थोड़ी सी चीनी और डाल दी। तो अब टेस्ट भी पूरा परफेक्ट है, बराबर है। तो अब ice-cream के ऊपर हम कैप लगा के रख देंगे और फ्रीजर में रख देंगे सेट होने के लिए। और अब ice-cream को मैंने निकाल लिया है फ्रीजर से बाहर। मैंने ice-cream को पूरी रात के लिए फ्रीजर में नहीं रखा था, सिर्फ पाँच से छः घंटे के लिए आप इसको फ्रीजर में रख दीजिए, तब भी ice-cream बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी। और ये देखिए इसका कलर कितना प्यारा लग रहा है ना, और कितने अच्छे से ये सेट भी हो गई है। अगर बच्चे बाहर ice-cream खाने की ज़िद करते हैं तो आप उन्हें ऐसे घर पर बना के दे सकते हैं। बहुत ईजी तरीका है ice-cream को बनाने का। बिना केमिकल और कलर के हम घर पे ice-cream बना सकते हैं। आप भी खट्टी मीठी सी चटपटी सी jamun की ice-cream को ज़रूर ट्राई करना, और जब आप इसे ट्राई करोगे तो इसकी फ़ोटो मेरे साथ ज़रूर शेयर करना मेरे इंस्टाग्राम पर। आप मुझे वहाँ पे फॉलो भी कर सकते हो। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी।